english speaking course के डे 16 में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने सिंपल सेंटेंस प्रेजेंट की Category 1 को देखा, आज हम देखते हैं Category 2 को। सिंपल सेंटेंस प्रेजेंट की Category 2 की पहचान तो आप ऑलरेडी जानते हैं, पास है, में है या भाई बहन हैं। अच्छा, जिसके भी हैं, किसके हैं? सब्जेक्ट के। पास है मतलब सब्जेक्ट के पास है, में है मतलब सब्जेक्ट में है यानी सब्जेक्ट के अंदर है, और भाई बहन है मतलब सब्जेक्ट के भाई बहन है। जैसे मेरे पास पेन है तो कौन है सब्जेक्ट, किसके पास है पेन? सब्जेक्ट के पास। सब्जेक्ट कौन है? मैं। अच्छा, इन सेंटेंसेस में एक बात हमेशा ध्यान रखना, मेरे पास पेन है तो आपके मन में आएगा सब्जेक्ट है मेरे, और मेरे के लिए कहते हैं माय, एम वाई माय। ऐसा नहीं। इस तरह के सेंटेंसेस में हमेशा अपने आप से एक क्वेश्चन पूछिए, कौन है वो जिसके पास पेन है? कौन, ये कौन वाला क्वेश्चन, तो आपका आंसर क्या आएगा? मैं। जैसे हमारे पास किताबें हैं तो हमारे नहीं है सब्जेक्ट, कौन है वो जिसके पास किताबें हैं? हम। तो सब्जेक्ट है हम, हम के लिए वी, डब्ल्यू ई वी। तो कौन है जिसके पास ये है, या कौन है जिसमें है या जिसके अंदर है, कौन है जिसके इतने भाई हैं, इतनी बहनें हैं, इतने अंकल हैं, इतने चाचा हैं, इतने ताऊ हैं। ये क्वेश्चन आपको पूछना है। ये है इस कैटेगरी की पहचान। इस कैटेगरी में ऑक्सिलरी वर्ब Has का यूज होता है, Have का यूज होता है। हमेशा थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में Has, और बाकी सभी सब्जेक्ट्स, आर का मतलब रेस्ट, रेस्ट मतलब बचे हुए, जितने भी बचे हुए सब्जेक्ट हैं थर्ड पर्सन सिंगुलर के अलावा उनके साथ में Have. जब हम नेगेटिव बनाते हैं तो Has का नेगेटिव हो जाता है Does not have. यहां पर देखिए Have आ रहा है तो ये नहीं सोचना Have क्यों आ गया, Has क्यों नहीं आया। Has का नेगेटिव है Does not have और Have का नेगेटिव बन जाता है Do not have. कुछ केसेस में Has का नेगेटिव Has नो और Have का नेगेटिव Have नो, नॉट नहीं नो। और इस कैटेगरी में मे है या भाई बहन है, जब सब्जेक्ट में है कुछ या सब्जेक्ट के कुछ भाई बहन हैं, ऐसे में देयर का यूज भी किया जाता है। देयर इज या देयर आर, कहां पर कैसे अभी थोड़ी देर में डिस्कस होगा। और नेगेटिव सेंटेंस में आप नो का यूज करते हैं। जैसे पिछली कैटेगरी में affirmative, negative, interrogative, negative, interrogative के रूल थे, उसी तरह से यहां पर भी रूल्स हैं। आप देख सकते हैं सब्जेक्ट के साथ Has Have, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। नेगेटिव बना सेंटेंस तो Does not have या Do not have. तो Has का नेगेटिव हो रहा है Does not have, Have का नेगेटिव हो रहा है Do not have, और बाकी का objective part. Interrogative, negative, interrogative के रूल हमेशा ध्यान रहे।
डज या डू पहले आ जाता है, सब्जेक्ट के बाद Have का यूज होगा। और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हमेशा ही होता है सब्जेक्ट के बाद ही नॉट का यूज होता है, ठीक है। और जैसे पिछली कैटेगरी में स्पेशल केस थे, यहाँ पर भी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे डिस्कस होगा। अब देखिए कुछ सेंटेंस आपके सामने हैं। मेरे पास पैसे हैं, पास हैं, पास है कैटेगरी आ गई। मेरे पास हैं, कौन है वो जिसके पास पैसे हैं? मैं, तो सब्जेक्ट हूं मैं, सब्जेक्ट हूं मैं आई। आई के साथ क्या लगेगा? Have. क्यों? थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ Has, बाकी सभी के साथ Have. आई क्या है? एक फर्स्ट पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट। तो मेरे पास पैसे हैं, I Have money. यहां पर मैंने I Have की जगह पे देखो I Have लिख दिया। I Have का कॉन्ट्रैक्शन होता है I Have, और इसे बोलते कैसे हैं? I Have. शुरुआत से ही आदत बना लेंगे तो आगे भी आसानी रहेगी, स्पीकिंग में भी फास्ट हो जाएगा। I Have कहने की जगह I Have. मेरे पास पैसे नहीं है, negative sentence I do not have money. I के साथ क्या लगेगा? Do not have. अच्छा, यहां पर भी आप कर सकते हैं do not की जगह पे जनरली स्पीकिंग में भी फास्ट बोलने के लिए कैसे बोला जाता है? I don't have money, I don't, don't, do not को कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं। क्या मेरे पास पैसे हैं? ये सेंटेंस बन गया इंटेरोगेटिव। अब आपको ये भी पता है कि जिस भी क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं, वहां पर कभी भी डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर नहीं होता है। तो इस सेंटेंस का आंसर आप दे सकते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं क्या मेरे पास पैसे हैं, तो आप कह सकते हैं हाँ, या आप कह सकते हैं ना, यस या नो। तो चूंकि इसका आंसर दे सकते हैं, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस तो है, लेकिन यहां पर डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं यूज होगा। तो डज या डू से शुरुआत होगी। सब्जेक्ट क्या है? मैं। सब्जेक्ट हूं आई, आई के साथ क्या यूज होगा? डू. तो do I have, do I Have, क्या मेरे पास है मनी। और यही सेंटेंस अगर नेगेटिव इंटेरोगेटिव हो गया, यानी नहीं का भी प्रयोग हो गया, क्या मेरे पास पैसे नहीं हैं, negative interrogative, do I not have money. और एक बात हमेशा याद रखिए, किसी भी नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में आप ये जानते हैं कि ऑक्सिलरी वर्ब आती है सब्जेक्ट से पहले और नॉट आता है उसके बाद में। या तो इस तरह से बोल सकते हैं आप, do I not have money, या फिर नॉट को डू के साथ मिला करके बोल सकते हैं, don't I have money, don't I have money, don't. लेकिन आप ऐसा नहीं कह सकते do not I have money, यानी नॉट को सिंपली पीछे ले आए, ऐसा नहीं करना है, आपको कॉन्ट्रैक्ट करना है।
डोंट, जैसे अगर इज होता है तो इजंट, आर होता है तो आंट या आरंट भी कहते हैं। उसी तरह से डू नॉट है तो डोंट कह सकते हैं, डजंट कह सकते हैं, ठीक है। तो या तो ऐसे बोलिए, ये नॉट को डू के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर दीजिए, शॉर्ट फॉर्म में बोलिए। मेरे पास कितने पैसे हैं, अब यहां पर आ गया कितने, और कितने के साथ क्या लग के आया, कितने पैसे। तो कितना पैसा, कितना चावल, कितने दोस्त, ये एक साथ आता है हमेशा। तो ये पूरा का पूरा डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर बन गया। इंटरोगेटिव सेंटेंस है, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर बना कितने पैसे, how much money, how much money. उसके बाद do I have, do I have क्यों? क्योंकि मेरे पास और पास है वाली बात हो रही है, तो अंडरस्टूड है कि Category 2 है, Has Have का यूज होगा। How much money do I have, question mark. किसके पास पैसे हैं? अब देखिए इस सेंटेंस में ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, ठीक है, इंटेरोगेटिव। लेकिन इंटेरोगेटिव सेंटेंस के रूल में तो सब्जेक्ट भी आता है। इस सेंटेंस में सब्जेक्ट तो है ही नहीं, क्योंकि जिसके पास पैसे हैं वही तो सब्जेक्ट है। अगर मैं कहूं मेरे पास पैसे हैं तो सब्जेक्ट हूं मैं, हमारे पास पैसे हैं तो सब्जेक्ट है हम, राहुल के पास पैसे हैं तो सब्जेक्ट है राहुल। तो जिसके पास पैसे हैं वही तो मेरा सब्जेक्ट है। तो किसके पास, ये डब्ल्यू एच फैमिली है ना, किसके, किसके पास, ये पूरा डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट बन गया, लेकिन यही सब्जेक्ट को रेफर कर रहा है, यही तो सब्जेक्ट के बारे में बता रहा है। ऐसे केस में इंटरोगेटिव सेंटेंस का रूल ये नहीं बल्कि ये लगता है, क्योंकि यहां पर सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है डब्ल्यू एच फैमिली में। तो किसके पास, किसके पास के लिए मैंने आपको डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर की वीडियो में क्या बताया था। अब यहां पर सोचिए किसके पास पैसे हैं, तो आपको अपने आप से सवाल पूछना है कौन है वो जिसके पास पैसे हैं। तो कौन, हु, ये यही इंपॉर्टेंट है। इस कैटेगरी में मैंने क्या कहा कि हमेशा ये पूछिए कि कौन है वो। अभी आगे और चीजें क्लियर होंगी। देखिए तो यहां पर कौन, कौन है वो जिसके पास पैसे हैं, कौन, कौन को क्या कहते हैं, हु। हु के साथ Has लगेगा या Have लगेगा, हु Has मनी। अच्छा यहां पर मैंने Has लगाया, क्या मैं Have लगा सकता हूं? जरा सोचिए। देखिए सोचिए, मैं जब आपसे पूछ रहा हूं किसके पास पैसे हैं, तो मैं ये मान रहा हूं कि ये कोई एक व्यक्ति है जिसके पास पैसे हैं। अगर मान लीजिए कि सिचुएशन ऐसी हो कि मैं आपके पास आऊं, मैं आपसे कहूं वहां पर देखिए कई सारे लड़के हैं जिनके पास पैसे हैं, आप वहां जाएं, आप कंफ्यूज हो जाएं, वहां पर तो 10 लोग हैं, आपको नहीं पता कि किस किस के पास पैसे हैं, और आप मेरे पास वापस आके पूछें किन के पास पैसे हैं, किन के मतलब कि कौन कौन है वो जिनके पास पैसे हैं, तो कौन कौन यानी वो एक से ज्यादा हैं। अगर ऐसा केस बनेगा जहां पर क्वेश्चन इस बात को बता रहा है कि सब्जेक्ट एक से ज्यादा हैं, ऐसे में यहां पर Has नहीं बल्कि क्या आ जाएगा, Have. ये सब समझ की बात है। जब आप क्वेश्चन पूछते हैं तो आप अगर एक को रेफर कर रहे हैं तो Has, अगर एक से ज्यादा को रेफर कर रहे हैं तो Have. और यही सेंटेंस अगर नेगेटिव हो जाता, किसके पास पैसे नहीं हैं, तो अगर एक के लिए हम रेफर कर रहे होते कि कौन है वो जिसके पास पैसे नहीं है, आप में से कौन है, मान लीजिए कोई आया, उसने कहा यहां पर दस लड़के बैठे हैं, इनमें से एक के पास पैसे नहीं है। अब मैं पूछ रहा हूं कौन है वो जिसके पास पैसे नहीं है या किसके पास पैसे नहीं है, तो मैं एक के बारे में रेफर, एक को रेफर कर रहा हूं, कोई एक। तो ऐसे में मैं क्या कहता, who does not have money, क्योंकि एक के, एक को रेफर कर रहे हैं। और अगर कोई मुझे ये फोन करके बताए कि आपके पास जो दस लड़के बैठे हैं उनमें से चार के पास पैसे नहीं हैं, और तब मैं उनसे पूछूं किसके पास पैसे नहीं है, तो इसका मतलब वो कौन-कौन है, किसके मतलब क्या, कौन-कौन, एक से ज्यादा। ऐसे में who do not have money. आगे बढ़ते हैं, उसके पास कुछ है। मैं अपने आप से सवाल पूछूंगा कौन है वो जिसके पास कुछ है, तो मेरे मन में क्या आंसर आएगा, वो। तो उसके, उसके के लिए हिज या हर ये नहीं यूज कर सकते। आपको अपने आप से क्वेश्चन पूछना है कि कौन है वो जिसके पास कुछ है, तो क्या आंसर निकल रहा है आपके दिमाग में, वो, उसके पास, वो है वो। तो वो के लिए ही या she depend करता है, लड़का है तो ही, लड़की है तो she. He has something. आप ये जानते हैं कि जब कुछ नेगेटिव सेंटेंस में आता है तो समथिंग की जगह हम एनीथिंग कह देते हैं। जैसे यहां पर हम करेंगे, उसके पास कुछ नहीं है, नेगेटिव सेंटेंस है, ही और ही के साथ क्या आएगा, Does not have, क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है। He does not have object में कुछ, अब चूंकि नेगेटिव सेंटेंस है तो यहां पर क्या आना चाहिए, anything. He does not have anything. अच्छा, एक इंटरेस्टिंग चीज और है कि नेगेटिव सेंटेंसेस में कुछ नहीं, देखिए कुछ नहीं के लिए नथिंग भी कहते हैं। तो या तो आपने सेंटेंस को ऐसे बनाया या फिर इस सेंटेंस को बनाने का एक और तरीका हो सकता है, he Has, उसके पास है, कुछ नहीं के लिए सीधा नथिंग। तो वहां पर नेगेटिव सेंटेंस की तरह रूल नहीं बनेगा he does not have nothing, क्योंकि डज नॉट नहीं कह सकते, नॉट तो नथिंग में खुद ही आ रहा है। तो इस सेंटेंस को बनाने का एक और तरीका क्या होता है, he Has नथिंग।
क्या उसके पास कुछ है? इंटेरोगेटिव हो गया, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। क्या उसके पास कुछ है? यस या नो में आंसर दे सकते हैं तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं आएगा। उसके पास यानी वो सब्जेक्ट है, वो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, उससे पहले डज का यूज होगा। डज ही हैव समथिंग. अब यहां पर आप देख रहे हैं मैंने समथिंग का क्यों कहा, क्योंकि सेंटेंस में नॉट नहीं है। लेकिन जब मैं कहता हूं क्या उसके पास कुछ नहीं है, तब मैं क्या कहूंगा, does he, does he not have और समथिंग की जगह पे anything, does he not have anything. अच्छा, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि आप कॉन्ट्रैक्शंस का यूज ज्यादा से ज्यादा करें। जब आप देखते हैं किसी ऑक्सिलरी वर्ब के साथ में नॉट आ रहा है तो डज नॉट कहने की जगह डजंट कह लें। और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में भी आप नॉट को डज के साथ मिला सकते हैं और आप कह सकते हैं doesn't, doesn't he have anything, doesn't he have anything. और इस सेंटेंस को अगर मैं नथिंग के साथ बनाना चाहूं तो मैं ऐसे बना सकता हूं, डज ही हैव, नॉट का यूज नहीं किया, नॉट को और एनीथिंग को मिला लिया और नथिंग कह दिया। Does he have nothing, does he have nothing. उसके पास क्या है? अब इस सेंटेंस में मैंने पूछा उसके पास क्या है, तो क्या इस सेंटेंस का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं? अगर मैं आपसे पूछूं उसके पास क्या है और आप कह दें यस या आप कह दें नो, तो इस बात का कोई सेंस है? कोई सेंस ही नहीं है, क्योंकि मैं तो आपसे पूछ रहा हूं कि उसके पास क्या है, आपको बताना है कि उसके पास क्या है। या तो आप कह देंगे उसके पास मोबाइल है, या उसके पास लैपटॉप है, या उसके पास कुछ है, या उसके पास कुछ नहीं है, लेकिन आपको कुछ ना कुछ बताना पड़ेगा, आप यस या नो में नहीं बता सकते। इसलिए यहां पर यह इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या के लिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज होगा और क्या के लिए हम क्या यूज करते हैं, व्हाट। तो सबसे पहले व्हाट, उसके बाद डज या डू जिसका भी यूज करना है। अब चूंकि यहां पर सब्जेक्ट है वो, उसके पास क्या है, कौन है वो जिसके पास क्या है, वो डज का यूज करेंगे। लड़का है मान लेते हैं, does he, what does he, और उसके बाद हैव, और बाकी ऑब्जेक्टिव पार्ट में तो कुछ भी नहीं है। What does he have, what does he have. अब इस सेंटेंस में देखिए किसके पास नहीं है, जिसके पास नहीं है वही तो सब्जेक्ट है। जैसे राम के पास नहीं है, या राहुल के पास नहीं है, या मेरे पास नहीं है, या उसके पास नहीं है, तो मैं, वो, राहुल, राम, यही तो सब्जेक्ट हैं। सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है, तो किसके पास नहीं है, कौन है वो जिसके पास नहीं है, कौन, W H family member who, और सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है, नेगेटिव इंटेरोगेटिव है sentence, who does not have, अब कुछ या कुछ तो बताया नहीं, तो हु डज नॉट हैव, किसके पास नहीं है, हु डज नॉट हैव। अगर होता किसके पास पैसे नहीं है, हु डज नॉट हैव, और तब ऑब्जेक्टिव पार्ट में आता मनी, तो हु डज नॉट हैव ये अपने आप में कंप्लीट सेंटेंस है, हु डज नॉट हैव।
इसे कट कर देता हूँ। Who does not have, किसके पास नहीं है। मेरे पास कार नहीं है, मेरे पास नहीं है, तो देखिए पास है आ गया, मेरे पास है, इसका मतलब Category 2 है, ठीक है। कौन है वो जिसके पास कार नहीं है? मैं, तो सब्जेक्ट हूँ मैं, नेगेटिव सेंटेंस है, I do not have a car. अब यहाँ पर इस सेंटेंस को देखिए, मेरे पास तीन कारें नहीं हैं। यहाँ पर मैंने कहा था मेरे पास कार नहीं है, तो जब आपके पास कोई चीज बिल्कुल नहीं है, जैसे मेरे पास कार नहीं है, मेरे पास मोबाइल नहीं है, मेरे पास किताबें नहीं है, मेरे पास पैसा नहीं है, ऐसे सेंटेंस में आप चाहो तो इस तरह से सेंटेंस को नेगेटिव बनाओ, या फिर इस तरह से भी आप बना सकते हो। कैसे? मेरे पास कार नहीं है, I do not have a car, या I have no car, I have no car. ठीक है, दोनों तरह से बन सकता है। एक में आपने do not have लगाया, एक में आपने Have के साथ नो कर दिया और नेगेटिव बना दिया सेंटेंस को। लेकिन जब क्वांटिटी की बात हो जाए, तीन कारें, तीन पेंसिल, तीन लैपटॉप, पच्चीस किताबें, जब क्वांटिटी बता दें नंबर्स में क्वांटिटी, ऐसे में आप इसका यूज नहीं कर सकते जैसा आपने यहाँ पर किया। ऐसे में आपको इसी कॉन्सेप्ट का यूज करना पड़ेगा, चूँकि नेगेटिव सेंटेंस है, आप कैसे बनाएँगे? I, I do not have, मेरे पास नहीं है क्या, तीन कारें, थ्री कार्स। तो ये कितना इंटरेस्टिंग है कि आप कहते हैं I do not have three cars, लेकिन आप ऐसा नहीं कह सकते I have no three cars या I have not three cars. ये बिल्कुल गलत इंग्लिश है। इस तरह से ना नेटिव बोलते हैं, ना आपको कभी बोलना है, ना कभी सोचना है। यानी जब भी क्वांटिटी की बात आएगी और सेंटेंस को नेगेटिव बनाना होगा तो आप ऐसे नहीं बना सकते, आपको ऐसे ही बनाना पड़ेगा। इसीलिए तो कहते हैं कि इस कैटेगरी में Has not या Have not नहीं बोलते आप। जब भी सेंटेंस में किसी के पास कुछ है, किसी में कुछ है, यानी किसी के अंदर कुछ है, या किसी के भाई बहन अंकल ताऊ चाचा हैं, ऐसे में इस कैटेगरी में कभी भी Has not Have not नहीं। रवि के पास पेन नहीं है, अब देखिए रवि के पास पेन नहीं है तो इसका मतलब एक दो तीन चार पेन की बात नहीं कर रहा हूँ, तो इस सेंटेंस को मैं ऐसे ही बना सकता हूँ, ऐसे ही बना सकता हूँ। अब रवि एक थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, नेगेटिव सेंटेंस है, Ravi does not have pen, Ravi does not have a pen. और या फिर जैसा मैंने आपको बताया, चूँकि क्वांटिटी की बात नहीं हो रही है, Ravi has no pen, Ravi has no pen, सही है, ठीक है, दोनों तरीके से बना सकते हैं। लेकिन जैसे ही क्वांटिटी का, रवि के पास दो पेन नहीं है, क्वांटिटी बता दी टू, ऐसे में ये बिल्कुल आप यूज नहीं करेंगे। तब आप क्या कहेंगे, Ravi does not have two pens, negative sentence के हिसाब से Ravi does not have two pens.
और यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैंने डज नॉट को कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, मैं कहता हूँ Ravi doesn't have Ravi doesn't have यहाँ पर भी मैंने ऐसे ही किया डज नॉट की जगह डजेंट ऐसा करने की आप भी आदत डालिए। अब देखिए इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्या मेरे पास कार है? ये सेंटेंस बनाना आपके लिए कोई बड़ी चीज़ है नहीं, क्योंकि आप जान रहे हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस है। और क्या मेरे पास कार है? आप यस या नो में आंसर दे सकते हैं तो डब्ल्यू एच फैमिली का कोई मेंबर लगेगा नहीं। सब्जेक्ट हूँ मैं, क्योंकि कौन है वो जिसके पास कार है की बात हो रही है? मैं। Do I have a car do से शुरुआत हो गई, क्योंकि आई के साथ में डू लगता है। Do I have a car लेकिन कई बार स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, इस सेंटेंस को कुछ ऐसे बना लेते हैं। देखिए कैसे। वो सोचते हैं कि मेरे पास कार है मतलब I have a car I have a car तो जब मैं इसे इंटेरोगेटिव बनाऊँगा तो Have को शुरुआत में ले आऊँगा और मैं कह दूँगा have I a car लेकिन इस तरह से इंग्लिश नेटिव नहीं बोलते हैं। ये तरीका बिल्कुल गलत है। इस तरह से कभी नहीं बोला जाता है। कैसे बोला जाता है? Do I have a car तो डू का यूज़ किया ही क्यों जाता है? वो इसीलिए क्योंकि इस कैटेगरी के नेगेटिव सेंटेंसेस में आप डज या डू का यूज़ करते हैं। मेरे पास क्या नहीं है? अब इस सेंटेंस का आंसर आप यस या नो में तो दे नहीं सकते। अगर मैं आपसे पूछूँ मेरे पास क्या नहीं है तो आपको बताना पड़ेगा मेरे पास क्या नहीं है। या तो आपको नहीं पता है तो आप कहेंगे मुझे नहीं पता कि आपके पास क्या है। या फिर आप कहेंगे, सर आपके पास लैपटॉप नहीं है, सर आपके पास कार नहीं है, सर आपके पास घर नहीं है, कुछ भी आपको बताना पड़ेगा। आप केवल यस या नो में आंसर नहीं दे सकते हैं, इसलिए W H family member what का यूज़ होगा। मेरे पास क्या नहीं है? What do I not have negative भी आ रहा है, नहीं आ रहा है तो negative interrogative sentence what do I not have अगर होता उसके पास क्या नहीं है, what does he not have does he does क्यों लगता? क्योंकि ही हो जाता मेरा subject what does he not have अगर वो कोई लड़की है, उसके पास क्या नहीं है, what does she not have आपके पास क्या नहीं है, आपके लिए क्या बोलते हैं आप, यू, तो यू के साथ डू लगता है, what do you not have ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड। इस ग्लास में पानी है, में है, में है, और में है का सेंस क्या आना चाहिए सेंटेंस में? सब्जेक्ट क्या है? कौन है वो जिसमें पानी है? कौन है वो? तो आप कहेंगे ये ग्लास। तो इस ग्लास में पानी है का मतलब कौन है वो जिसमें पानी है? ये ग्लास। तो सब्जेक्ट है ये ग्लास, एक है, सिंगुलर है, तो सब्जेक्ट क्या है? This glass. अब इंटरेस्टिंग आगे क्या है देखिए, मैंने कहा इस ग्लास में पानी है, यानी इस ग्लास के अंदर पानी है। हमेशा इस चीज को नोट कर लीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं। जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप कहते हैं सर यहाँ पर सेंटेंस में मे है आ रहा है तो क्यों नहीं इस कैटेगरी को ट्रीट करते? वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर मे है का मतलब होता है कि सब्जेक्ट के अंदर है और सब्जेक्ट है ये ग्लास, तो इस ग्लास में पानी है मतलब इस ग्लास के अंदर पानी है। This glass has water. और Has क्यों लगा? क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक ही है और थर्ड पर्सन है। This glass has water. अब इस सेंटेंस को बनाने का एक और तरीका हो सकता है, क्योंकि मैंने देखिए ये अंडरलाइन किया हुआ है, मे है या भाई बहन है, ऐसे केस में देयर के साथ भी यूज कर सकते हैं आप सेंटेंस को। कैसे? इस ग्लास में पानी है, this glass has water, या फिर there is, there is क्या water, there is water in this glass. है ना इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस सेंटेंस को आप दो तरीके से बना सकते हैं। इस ग्लास में पानी नहीं है, अब ये हो गया नेगेटिव सेंटेंस, तो नेगेटिव सेंटेंस में this glass, अब थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो does not have, this glass does not have water. या फिर देयर के साथ कैसे बनाएं इसको, there is no, no लगाना है, नॉट नहीं लगाना है, there is no water in this glass, तो there is no water in this glass, no लगाना है, ये हमेशा ध्यान रहे, नॉट कभी नहीं लगाना है इसमें। हम कई बार ये सोचते हैं कि लिखा तो है, सब कुछ क्लियर है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं गलतियां हो सकती हैं। अब ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है, देखिए क्या इस ग्लास में पानी है, यहां पर क्या के लिए व्हाट का यूज करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं। मैं आपसे पूछता हूं इस ग्लास में पानी है क्या, तो आप क्या कह सकते हैं, यस, या आप कह सकते हैं नो। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस है लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं लगेगी। अब डज यूज करूं या do use करूं तो डिपेंड करता है सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट है ये ग्लास, सिंगुलर है, थर्ड पर्सन सिंगुलर, उसके साथ में does. Does this glass have water. यहां पर मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा, बहुत से स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन भी रहता है कि जब मेरा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो मैं Have क्यों यूज कर रहा हूं। Have इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि डज Have ये कॉम्बिनेशन है, डज Have और प्लूरल के केस में do have. अच्छा, अब इस सेंटेंस को अगर मुझे देयर के साथ बनाना है तो मैं क्या करूंगा, देयर के साथ मैं क्या करता हूं, इज लगा रहा हूं या आर लगाऊंगा। आगे जब कोई काउंटेबल चीज आएगी जहां पर काउंटिंग होती है तो वहां पर आर भी लगाऊंगा, है ना, प्लूरल चीज आएगी। तो इज को इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, इज को उठा के आप शुरुआत में ले आते हैं। तो is there, is there water in this glass, क्या इस ग्लास में पानी है, is there water in this glass. और अगर ये सेंटेंस नेगेटिव होता कि क्या इस ग्लास में पानी नहीं है, तो मैं कैसे बनाता? Negative interrogative, does this glass not have water, यहां पर नॉट लगा देता इस जगह पे, does this glass not have water. या फिर देयर के केस में is there no water, is पहले आ गया, इज देयर नो वाटर, तो हमेशा नो, नॉट नहीं, बोलते वक्त लिखते वक्त हमेशा no. Is there no water in this glass, क्या इस ग्लास में पानी नहीं है? ऐसा होता तो। इस ग्लास में कितना पानी है, अब आ गया कितना पानी, कितना पानी, कितना कितने के साथ जो भी मिलके आता है वो पूरा ही डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट बन जाता है। इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव का रूल कहता है पहले डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर, कितना पानी के लिए क्या कहेंगे? हाउ मच वाटर। और हाउ मैनी वाटर क्यों नहीं कहेंगे? क्योंकि water, one water, two waters, three waters, four waters ऐसे नहीं बोलते हैं, ये काउंटेबल नहीं है। और ये बात ऑलरेडी मैं आपको पहले वीडियो में बता चुका हूं। तो जब आप वीडियोस को वन बाय वन देख रहे हैं, जैसे ये तो डे 16 है, आप जब वीडियोस को डे बाय डे देख रहे हैं, प्रॉपर तरीके से एंड तक वीडियो को देख रहे हैं, तो आपको पूरा नॉलेज मिल रहा है। और अगर आप कहीं पे स्किप कर रहे हैं तो आप आगे चल के कंफ्यूज हो रहे हैं, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है। इस ग्लास में कितना पानी है, interrogative sentence, how much water. अब डू लगाऊं या डज लगाऊं, डू या डज, तो ऑब्वियस सी बात है मेरा सब्जेक्ट क्या है, ये ग्लास, थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो मैं डज का यूज करूंगा, डज, उसके बाद सब्जेक्ट क्या है, this glass have. How much water does this glass have. कुछ स्टूडेंट्स यहां पर एक गलती और करते हैं, बहुत कॉमन है, वो क्या करते हैं, W H family member how much का यूज कर लेते हैं, वाटर को बाद में लाते हैं, how much does this glass have और उसके बाद वाटर, यानी वो वाटर को क्या मान लेते हैं, ऑब्जेक्टिव पार्ट। लेकिन ध्यान रहे, कितना, कितनी, किसका भाई, किसकी बहन, कितने बच्चे, इन सब केसेस में ये जो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर है कितना, इसके साथ मिल करके ही आ जाता है। कितना पानी बोले तो पानी भी डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का पार्ट बन के आ गया, उसके बाद लगा डज। ये चीज भी नोट करनी है। और इस सेंटेंस को देयर के साथ कैसे बनाएं, हाउ मच, अब ये हाउ मच वाटर ये तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का पार्ट है। How much water is there, is पहले देयर बाद में, ऑब्वियस सी बात है क्योंकि इंटरोगेटिव सेंटेंस में हमेशा ऑक्सिलरी वर्ब चाहे इज हो चाहे आर हो वो शुरुआत में ही आएगी और उससे पहले डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर आएगा। तो how much water is there इस ग्लास में, in this glass, how much water is there in this glass, question mark. ठीक हो गया। इस ग्लास में पानी क्यों नहीं है, डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर, क्यों, क्यों के लिए वाई, नेगेटिव नॉट भी है तो ये तो नेगेटिव सेंटेंस भी है, ठीक है, तो यहां पर नॉट भी आएगा। क्यों के लिए why, why does this glass, subject है this glass, not have water, why does this glass not have water.
अब देयर के साथ जब इस सेंटेंस को बनाएँगे, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर तो वही रहेगी वाई, ठीक है, वाई। और अब चूंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है और आप ये जानते हैं कि नॉट नहीं नो का यूज करना होगा देयर के साथ, तो why is there no water in this glass, why is there no water in this glass. जितना प्रैक्टिस करेंगे कंफ्यूजन दूर होगा, आप चिंता ना करिए, बहुत सारी प्रैक्टिस एक्सरसाइजेज आएंगी। अभी आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं। Why does this glass not have water या why is there no water in this glass, दो तरीके हैं। और यहां पर अगर मैं कहूं why isn't there, अब होगा क्या, देखिए एक इंटरेस्टिंग चीज और है, आप चाहें तो एक काम कर सकते हैं, आप इसको इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं ना नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस में, और जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो is not का कॉन्ट्रैक्शन होता है इजंट, बोलेंगे इजंट ही, भले जब आप अलग-अलग बोलेंगे तो नो बोलेंगे, नॉट नहीं बोलेंगे, लेकिन आप चाहें तो कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो बन जाएगा इजंट। तो आप इस सेंटेंस को ऐसे भी बोल सकते हैं, why isn't there water in this glass, why isn't there water in this glass, ठीक है। लेकिन जब अलग-अलग बोला जाएगा तो मैंने आपको बोला कि देयर के साथ नॉट नहीं बल्कि नो का यूज करेंगे। किस ग्लास में पानी है, अगर मैं आपसे पूछूं किस ग्लास में पानी है तो आपका जवाब क्या हो सकता है? आपका जवाब हो सकता है ये इस ग्लास में, यानी सब्जेक्ट क्या है, ये ग्लास, या फिर आप कह सकते हैं उस ग्लास में, तो सब्जेक्ट क्या है, वो ग्लास। तो जिस भी ग्लास के बारे में मैं पूछ रहा हूं, ये सब्जेक्ट के बारे में ही तो पूछ रहा हूं कि किस ग्लास में, यानी कौन से ग्लास में। तो जैसे मान लीजिए आप कहें लाल वाले ग्लास में पानी है, तो सब्जेक्ट क्या हुआ, लाल वाला ग्लास। तो मैं यहां क्या पूछ रहा हूं, किस ग्लास में पानी है, तो आप कह सकते हैं लाल वाला ग्लास। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जा रहा है, लाल वाला ग्लास, हरा वाला ग्लास, काला वाला ग्लास तो ब्लैक ग्लास, या फिर स्टील वाला ग्लास, या फिर कांच वाला ग्लास। तो किस ग्लास जब मैंने कहा तो मैं सब्जेक्ट को ही रेफर कर रहा हूं, इसलिए जब ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है तो ये इस कैटेगरी का है जो कि स्पेशल केस में आ रहा है, क्योंकि W H family member subject को ही रेफर कर रहा है। तो किस ग्लास को डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के वीडियो में बताया था मैंने आपको, क्या कहते हैं, विच ग्लास। किस ग्लास यानी कौन सा ग्लास, कौन सा, कौन को तो हम हु कहते हैं, लेकिन कौन सा ग्लास, कौन सा लड़का विच बॉय, कौन सी लड़की विच गर्ल, कौन सा glass which glass, has पानी, ऑब्जेक्टिव पार्ट वाटर। अच्छा, यहाँ पर मैंने Has क्यों लगाया, Have क्यों नहीं लगाया? क्योंकि जब मैंने आपसे पूछा किस ग्लास में पानी है, इसका मतलब किसी एक ग्लास की ही बात कर रहा हूं मैं। अगर मैं आपसे ये पूछता किन ग्लासों में पानी है या किन ग्लासेस में पानी है, इसका मतलब मैं एक से ज्यादा की बात करता। ऐसे में आप क्या कहते, विच ग्लासेस, तब तो ग्लास एक से ज्यादा है, विच ग्लासेस Have वाटर। तो ये तो डिपेंड करता है कि जो सब्जेक्ट को मैं रेफर कर रहा हूं वो सिंगुलर ट्रीट कर रहा हूं या प्लूरल ट्रीट कर रहा हूं। सिंगुलर ट्रीट कर रहा हूं तो Has, प्लूरल ट्रीट कर रहा हूं तो Have. और अगर यही सेंटेंस ऐसा होता, किस ग्लास में पानी नहीं है, which glass does not have water. और अगर एक से ज्यादा को रेफर करता, कौन से ग्लास हैं जिनमें पानी नहीं है, which glasses do not have water. ठीक है, अच्छा नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। इन घरों में नल हैं, कौन से घर हैं जहां पर नल हैं? ये घर एक से ज्यादा हैं, में हैं, में है यानी अंदर है, तो सब्जेक्ट है ये घर, उनके अंदर है नल, तो इन घरों में नल है यानी इन घरों के अंदर नल है। These houses Have, चूंकि एक से ज्यादा है प्लूरल के साथ Have, these houses Have क्या, नल। नल को क्या कहते हैं? टैप, तो taps. These houses Have taps. यहां पर मैंने एक से ज्यादा नल क्यों बोले? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, एक घर में अगर एक भी नल है तो उन घरों में नल हैं यानी वो तो एक से ज्यादा है। ठीक है, तो इन घरों में नल हैं, these houses Have taps. और में है के लिए देयर का यूज तो हम कर ही सकते हैं। कैसे बोलें फिर, there is लगाएं या आर लगाएं? पिछली बार हम इज लगा रहे थे, लेकिन इस बार तो हम आर लगाएंगे। क्यों? क्योंकि बात किसकी हो रही है? नलों की। नल तो एक से ज्यादा है, तो एक से ज्यादा है तो there are taps. कहां पर? इन घरों में, तो इन घरों में के लिए इन these houses. अच्छा, यहां पर एक चीज आप और नोट करेंगे कि देयर के बाद आर का यूज करूं या इज का यूज करूं, इस बात पे डिपेंड करता है कि उसके बाद हम किसकी बात कर रहे हैं। हम नलों की बात कर रहे हैं, एक से ज्यादा है तो आर, अगर हम एक की बात कर रहे होते तो इज। ठीक है, इन घरों में नल नहीं है, अब नेगेटिव सेंटेंस है, सिंपली नेगेटिव सेंटेंस का रूल क्या कहता है? Subject these houses do not have, do not have क्योंकि प्लूरल है, एक से ज्यादा है, these houses do not have taps. और अगर मैं इसी सेंटेंस को देयर के साथ बना लूं तो कैसे? There are no, there are no taps in these houses, इन घरों में नल नहीं है। तो मैं दोनों सेंटेंसेस को लिख लेता हूं। ये देखिए मैंने दोनों सेंटेंसेस लिख दिए, these houses do not have taps या there are no taps in these houses.
क्या इन घरों में नल है? अब ये हो गया इंटेरोगेटिव। तो इंटेरोगेटिव का रूल क्या कहता है? अब डू को उठा के शुरुआत में ले आते हैं। ये देखिए do, do these houses have taps, क्या इन घरों में नल हैं? या फिर देयर के साथ आर को शुरुआत में, are there taps in these houses. तो ये सेंटेंस है, do these houses have taps, क्या इन घरों में नल हैं? Are there taps in these houses, क्या इन घरों में नल हैं? दोनों तरीके से बना सकते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। इन घरों में क्या है? क्या, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आ गया, क्या, what, सब्जेक्ट है ये घर, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, व्हाट के बाद do, what do, सब्जेक्ट है दीज हाउसेस और उसके बाद have, what do these houses have, इन घरों में क्या है। इसी सेंटेंस को अगर देर के साथ बनाऊं तो कैसे बनाऊंगा? क्या है, व्हाट इज देयर इन घरों में, इन दीज हाउसेस, इन घरों में क्या है। और यही कारण है कि आप देख रहे हैं कि देयर का मतलब यहां पर वहां नहीं निकलता है, वहां, वहां इन घरों में क्या है, नहीं, इन घरों में क्या है, देयर का यूज हो रहा है, क्योंकि ऐसे केसेस में देयर का यूज होता है। What is there in these houses, इन घरों में कितने नल हैं, कितने नल, हाउ मेनी टैप्स, सब्जेक्ट है ये घर, W H family member, how many taps, how many taps do these houses have. और अगर देयर के साथ बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? How many taps are there, how many taps are there in these houses. अच्छा, यहां पर आप एक बात नोट करेंगे, मैंने देयर का यूज यहां पर आर के साथ किया है, आर का यूज देयर के साथ, जबकि यहां पर इज का यूज किया, क्योंकि दोनों सेंटेंसेस में फर्क है। एक में हम बता रहे हैं इन घरों में कितने नल हैं, तो एक से ज्यादा नलों की ही बात हो रही है, तो आर का यूज किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन जब मैंने कहा इन घरों में क्या है, तो मैंने किसी एक चीज, इन घरों में क्या है, अब कोई एक चीज की भी तो बात हो सकती है, नल, मोबाइल, लैपटॉप। लेकिन अगर मैं ऐसा पूछूं इन घरों में क्या-क्या है, तब तो क्या-क्या मतलब एक से ज्यादा की बात हो रही है। ऐसे में मैं क्या करता, व्हाट ऑल आर देयर, क्या-क्या के लिए हम क्या कहते हैं, what all, what all are there in these houses. तो सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि मुझे क्या यूज करना है। किन घरों में नल नहीं है, अब यहां पर अगर आप देखें तो कौन से घर हैं जिनमें नहीं है, कौन है जिसमें है या कौन है जिसमें नहीं है, तो में है यानी अंदर है। किन घरों में नल नहीं है यानी किन घरों के अंदर नल नहीं है, तो कौन से घर हैं वो, जिसके बारे में पूछा जा रहा है वही तो सब्जेक्ट है। या तो ये घर, या तो वो वाले घर, या तो ये वाले घर, या फिर लाल वाले घर, या फिर पीले वाले घर, या फिर हरे वाले घरों में नल नहीं है। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है और नेगेटिव भी है, इंटेरोगेटिव भी है। तो negative interrogative W H family member आएगा जो कि सब्जेक्ट को रेफर कर रहा है। उसके बाद Does not have या Do not have, किन घरों में नल नहीं है, यानी कौन से घरों में नल नहीं है, एक से ज्यादा घरों की बात हो रही है तो सब्जेक्ट एक से ज्यादा को रेफर कर रहा है, ऐसे में do not have. Which houses do not have taps. अब यहां पर मामला फंस गया। फंस कैसे गया देखिए, ये जो स्पेशल केस हैं इनमें देयर का यूज करना तो मुश्किल हो गया। आप इसे देयर के साथ कैसे बना पाएंगे? कौन से घरों में नल नहीं है? Which houses do not have taps. अब कैसे बनाएं? Which houses, ये मेरा डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर हो गया। Which houses are there no taps, which houses are there no taps, तो कोई सेंस नहीं बन रहा है। तो इस सेंटेंस को आप देयर के साथ जनरली बना ही नहीं सकते हैं, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा, थोड़ा चेंजेस करके कुछ मैं इस सेंटेंस को एक डिफरेंट वे में बना सकता हूं। कैसे? In which houses are there no taps, in which houses, तो ऐसे में मैं किन घरों में इस पूरे को ले लूंगा। इन विच हाउसेस, किन घरों में, are there no, are there no, नहीं है, आर there no taps. लिख के बताता हूं आपको। In which houses are there no taps. तो देखिए, अब थोड़ा सा ऐसे सोचिए, अगर मान लीजिए ये सब भूल जाइए एक सेकंड के लिए, ऐसा मान लेते हैं देयर आर नो टैप्स, इसका क्या मतलब बनता है? नल नहीं है। देयर आर नो टैप्स मतलब नल नहीं है। आर पीछे आ गया, आर देयर नो टैप्स, आगे आगे यानी आर देयर नो टैप्स, क्या नल नहीं है, क्या कोई भी नल नहीं है? आर देयर नो टैप्स, कोई नल नहीं है। किन घरों में नल नहीं है? In which houses are there no taps. तो नो आ रहा है नेगेटिव के लिए, ठीक है। इस तरह से इस सेंटेंस को कुछ हद तक बनाया जा सकता है। हालांकि इतना लेंदी और इतना अजीब सा सेंटेंस बनाने के बजाय क्या ये सेंटेंस आपको ज्यादा बेहतर नहीं दिखता? Which houses do not have taps, और डू नॉट का कॉन्ट्रैक्शन डोंट, तो नेटिव स्पीकर्स जब बोलते हैं तो कैसे बोलते हैं? Which houses don't have taps, which houses don't have taps. तो ये समझना पड़ता है कि किस तरह से सेंटेंस को बनाना ज्यादा बेहतर लग रहा है। उसके दो भाई हैं, किसके हैं दो भाई? उसके। कौन है वो जिसके दो भाई हैं? वो। लड़का है तो ही, लड़की है तो शी। कौन है, ये सवाल अपने आप से जरूर पूछना है। मैं मान लेता हूं लड़का है, ही, और अफर्मेटिव सेंटेंस है, he has दो भाई टू ब्रदर्स अब इस सेंटेंस को भी देयर के साथ बनाया जा सकता है, तभी तो ये अंडरलाइन जो है मे है और भाई बहन है, दोनों पे लगा है। ठीक है। कैसे बनाएँ इस सेंटेंस को देयर के साथ? हालाँकि देयर के साथ बनाना ज़्यादा यूज़ नहीं होता स्पीकिंग में, लेकिन पता होना चाहिए। इसी सेंटेंस को देयर के साथ बनाते हैं। कितने भाई हैं? दो भाई हैं। तो देयर आर टू ब्रदर्स तो आएगा। देयर आर टू ब्रदर्स किसके? उसके। ऑफ़ क्या लगाएँ? There are two brothers of his अगर कोई लड़की होती, उसके दो भाई हैं, लड़की होती तो ही की जगह क्या आ जाता? She she has two brothers और तब कैसे बनाते? There are two brothers of यहाँ पर क्या आ जाता? Hers there are two brothers of hers तो his hers mine ours yours theirs ये वो वाला प्रोनाउन कैटेगरी में आएगा। ठीक है? अगर मैं कहता मेरे दो भाई हैं तो यहाँ पर क्या था? आई आई के साथ तो हैव लगता I have two brothers और अगर हम इसी सेंटेंस को देयर के साथ बनाता तो कैसे बनाता? There are two brothers of mine यहाँ पर माइन आ जाता। उसका कोई भाई नहीं है। उसका कोई भाई नहीं है। नेगेटिव सेंटेंस हो गया। He does not have any brother कोई के लिए क्या कहते हैं? Any he does not have any brother अब इस सेंटेंस को एक तरीके से और बना सकते हैं। कैसे? नो के साथ। क्योंकि यहाँ पर कोई काउंटिंग नहीं हो रही है। एक, दो, दो भाई नहीं है, तीन भाई नहीं है, चार भाई नहीं है। यहाँ पर तो कोई भाई नहीं है है ना? कोई भाई नहीं। Has no he has no brother इस तरह से बना सकते हैं सेंटेंस को। तो एक ही तरीका लिख लेता हूँ। ही हैज़ नो ब्रदर और देर के साथ तो बना ही सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। अब कैसे बनाए देर के साथ? उसका कोई भाई नहीं है। देर इज़ इज़ क्यों लगा? यहाँ तो आर क्यों लगा था? क्योंकि दो भाइयों की बात हो रही थी, एक से ज़्यादा थे। यहाँ पर कोई भाई नहीं है। ही सॉरी देयर हम देयर के साथ शुरू कर रहे हैं इसको। There is no brother there is there के साथ तो नो लगेगा। There is no brother of his तो देखिए, हो गया ना इंटरेस्टिंग सेंटेंस उसका कोई भाई नहीं है। He does not have any brother he has no brother there is no brother of his अब यहाँ पर आपने दोनों रूल्स को देख लिया। एक तरफ़ तो हैज़ के साथ नो कब लगता है, जब काउंटिंग की बात नहीं होती, वो रूल भी देख लिया। और एक आपने देयर के साथ भी सेंटेंस को बनाना देख लिया, दोनों तरीके से। उसके दो भाई नहीं हैं।
यहां पर फुल स्टॉप। इंटरोगेटिव तो नहीं है सेंटेंस। उसके दो भाई नहीं है, he, he does not have two brothers. ठीक है, एक तरीका तो ये हो गया, he does not have two brothers. अच्छा, अब यहां पर मैं हैज नो तो नहीं कह सकता, he has no two brothers नहीं कह सकता मैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था जब काउंटिंग की बात हो रही है, दो भाई, तीन बहनें, तीन अंकल, तो काउंटिंग में तो आप इसको यूज नहीं कर सकते, लेकिन देयर का यूज तो आप कर सकते हैं। देयर का यूज कैसे करेंगे आप सोचिए। There are no two brothers of his. There are, are क्यों? क्योंकि दो भाइयों की बात है। There are no two brothers of his. अब इंटरेस्टिंग चीज ये भी है, ये जो तरीका है there are no two brothers of his, generally English native इस तरह के से कभी नहीं बोलते। ग्रामेटिकली सेंटेंस को आप बना सकते हैं, आप बोल भी सकते हैं, लेकिन ये तरीका ज्यादा बेहतर है, हमेशा यूज किया जाता है, प्रैक्टिकल है। He does not have two brothers. क्या उसके दो भाई हैं? Interrogative sentence, does he have two brothers? Does he have two brothers? और इसी सेंटेंस को देयर के साथ कैसे बना सकते हैं आप सोचिए। ऑब्वियस सी बात है, देयर के साथ आर लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि दो भाइयों की बात हो रही है, तो देयर आर टू ब्रदर्स, दो भाई हैं। तो जब ये इंटरोगेटिव है, आर पहले यूज हो जाएगा, है ना, हर बार ऑक्सिलरी वर्ब पहले यूज हो जाती है। Are there two brothers of his? Are there two brothers of his? लेकिन आप खुद देख रहे हैं इस तरह से सेंटेंस को जनरली कोई बोलता नहीं है, ऐसे बोलता है does he have two brothers. उसके कितने भाई हैं? अब कितने भाई तो how many brothers, how many brothers does he have, how many brothers does he have. और देयर के साथ how many brothers, how many brothers are there of his. अब एक छोटी सी चीज, ऐसा सेंटेंस अच्छा भी नहीं लगता है, how many brothers are there of his, इस तरह से कभी आपने सुना भी कमी होगा, शायद ही कोई कहे। हाँ, थोड़ा सा एक काम ये हो सकता है, how many brothers of his are there, ऐसा ज्यादा बेहतर लगता है। यानी कि उसके कितने भाई, इस पूरे को ही डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का पार्ट बना दिया गया देयर के केस में। अब आप सोचेंगे कि सर क्या कोई रूल है, आपने यहां पर तो ऐसा कुछ नहीं किया कि आर के साथ are of his there are two brothers, नहीं नहीं, क्योंकि डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आई, इस वजह से मैंने आपको बताया कि प्रैक्टिकल ये है कि इस तरह से ऑफ his को पहले ले आते हैं। How many brothers of his are there, ये सेंटेंस तो इंग्लिश नेटिव फिर भी बोल सकते हैं।
जनरली वैसे ये बोला जाता है, बेहतर सेंटेंस ये है, बेहतर सेंटेंस ये है, ये दूसरा विकल्प है, लेकिन विकल्प में भी इसे ऑब्जेक्टिव पार्ट में न रख के इसको डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के साथ में ही बोला जाता है, अगर कोई बोले तो। तो रेयर है, लेकिन ऐसे बोला जाता है, how many brothers of his are there. और बाकी सारा खेल प्रैक्टिस का है, जितनी प्रैक्टिस, जितनी लिसनिंग आप इंग्लिश मूवीज देखते हैं, सुनते हैं, जब आएंगे आपके सामने जनरली ये आएंगे, कभी ये आया तो इस तरह से आएगा। नेक्स्ट सेंटेंस, किसके हैं दो भाई? यहां पर जिसके हैं दो भाई वही तो सब्जेक्ट है। राम के हैं दो भाई, यानी कि सब्जेक्ट कौन है? राम। राहुल के हैं दो भाई, यानी सब्जेक्ट है राहुल। तो किसके बारे में पूछा गया है? सब्जेक्ट के बारे में पूछा गया है। कौन है वो जिसके दो भाई हैं? तो कौन के लिए हम क्या कहते हैं? Who. Who has two brothers. तो आ गया स्पेशल केस। और अगर आप एक चीज और भी देखेंगे, आप देखिए ना, ये सेंटेंस है तो इंटेरोगेटिव, लेकिन बन तो अफर्मेटिव की तरह ही रहा है ना। बस यहां पर हु की जगह मैं कह दूं Rahul has two brothers, Rahul के दो भाई हैं, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस अफर्मेटिव की तरह ही बन रहा है। और जो नेगेटिव इंटेरोगेटिव है जहां पर नॉट है वो नेगेटिव की तरह बन रहा है। यही होते हैं स्पेशल केस, ठीक है। अगर यहां पर होता किसके दो भाई नहीं हैं तो क्या होता? Who does not have two brothers. क्या इस सेंटेंस को हम देयर के साथ बना सकते हैं? सोचिए, किसके हैं दो भाई? Whose are there two brothers. हाँ, कुछ ऐसे तो बना सकते हैं, whose are there two brothers. अच्छा, एक बड़ी छोटी सी चीज देखिए, मैंने जब देयर के साथ बनाया तो मैंने किसका के लिए हुज का यूज कर लिया, देयर के सेंटेंस में किसका के लिए हुज। लेकिन जब मैंने इसी सेंटेंस को हैज के साथ बनाया तो मैंने हु कहा, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि इन सेंटेंसेस में आप अपने आप से क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन है वो, कौन है वो जिसके पास ये है, कौन है वो जिसके अंदर ये है, ये कौन है वो जिसके इतने भाई हैं या इतनी बहनें हैं, इतने अंकल हैं। तो जब कौन है वाला प्रश्न पूछेंगे तब हैज have का यूज करते हैं। इसीलिए जब कौन वाली बात आई कि किसके हैं दो भाई, कौन है वो जिसके दो भाई हैं, तो कौन के लिए हु कहा। लेकिन देयर के केस में कौन नहीं, जो सेंटेंस है एग्जैक्ट उस तरह से ही बनाया, किसके का यूज किया, किसके के लिए हुज कह दिया। ये सब आएगा एक्सपीरियंस से। तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो घबराने की जरूरत नहीं है। आप जो पहला वाला फॉर्मूला है इसको अभी आप इसको सीखते जाइए, आगे एडवांस होते जाएंगे इंग्लिश में तो ज्यादा समझ पाएंगे कि क्यों ऐसे बनाया।
किस पेन में इंक नहीं है? में है आ गया, क्लियर है, Category 2 है, क्योंकि किस पेन में इंक नहीं है मतलब किस पेन के अंदर इंक नहीं है, ये तो क्लियर हो गया। अब देखिए किस पेन में इंक नहीं है, जिस पेन में, कौन सा पेन है वो जिसमें इंक नहीं है, तो कौन सा पेन, उसी सब्जेक्ट के बारे में पूछ रहे हैं, क्योंकि जिस पेन में इंक नहीं है वही तो मेरा सब्जेक्ट है। लाल वाला पेन, काला वाला पेन, ये वाला पेन, वो वाला पेन। तो चूंकि W H family member subject को ही रेफर कर रहा है, नेगेटिव भी है तो नेगेटिव इंटेरोगेटिव का ये वाला रूल आएगा। किस पेन में इंक नहीं है यानी कौन सा पेन है जिसमें इंक नहीं है, तो कौन सा पेन, कौन से पेन को क्या कहते हैं, which pen. और which pen के बाद क्या आएगा, Does not have, क्या नहीं है, ink. Which pen does not have ink. अब इस सेंटेंस को बनाते हैं देयर के साथ। जब देयर के साथ बनाएंगे तो ये सवाल तो नहीं आएगा ना कि कौन है वो जिसमें नहीं है या कौन है वो जिसमें है। तब क्या होगा, किस पेन में, ये पूरा का पूरा डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर बन गया, तो कैसे बनेगा, इन विच पेन, कौन से पेन में, ये पूरा बन गया मेरा W H family member. In which pen is there no ink, is there no, no आता है, is there no ink. तो आपने देखा ना कितना इंटरेस्टिंग हो रहा है। ये देखिए जैसे पिछले सेंटेंस में बताया था, ये पूरा का पूरा ले लिया हमने as a W H family member. और यहां पर इसका यूज क्यों हुआ देयर से पहले, क्योंकि हम एक पेन की बात कर रहे हैं, किसी सिंगुलर की बात कर रहे हैं। इस सेंटेंस में तो यही पता लग रहा है किस पेन में इंक नहीं है, इस पेन में इंक नहीं है, किसी एक की बात हो रही है। कुछ क्वेश्चन इसी तरह का है, ठीक है। आप, आप में से कितनों के पास पैसे हैं, आप में से कितने हैं वो जिनके पास पैसे हैं, तो आप में से कौन है वो, कितने हैं जिनके पास पैसे हैं, how many of you, ये बात डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर में बताई मैंने आपको। How many of you, अच्छा आप में से कितने बोला तो आप कह सकते हैं हम 5 के पास नहीं है, हम 10 के पास नहीं है, तो जिसके पास नहीं है वही तो सब्जेक्ट है। W H family member refer कर रहा है सब्जेक्ट को, और नॉट तो नहीं आ रहा है। इंटरोगेटिव के स्पेशल केस के हिसाब से चलेंगे। How many of you, आप में से कितने हैं जिनके पास है। How many of you, अब एक से ज्यादा की बात हो रही है तो अंडरस्टूड है, Have आएगा। How many of you have क्या, पैसे, मनी। अच्छा, देयर के साथ बनाना इस सेंटेंस को थोड़ा सा मुश्किल बनेगा। कैसे बनाएं? अब यहां पर तो किस पेन में था तो इन विच पेन हमने कह दिया। आप में से कितनों, और उसके बाद तो सीधे ही आ गया कि पास है। तो इस सेंटेंस को देयर के साथ बनाना एक बड़े सिंपल स्ट्रक्चर में मुश्किल है। इसको थोड़ा सा हमें दो अलग-अलग क्लॉजेस में बनाना पड़ सकता है। अगर मेरे को फिर भी, अगर कोई मुझे ये कहे कि इस फॉर्मेशन के अलावा इस सेंटेंस को बना के दिखाओ, तो कैसे बनाया जा सकता है? How many of you are there अब केवल इतना तो इसका मतलब क्या निकल रहा है? How many of you are there, आप में से कितने हैं, बस ये हो गया। कौन, आप में से कितने हैं क्या, जिनके पास पैसे हैं। How many of you are there who have money. यही तरीका है जिस तरह से इस सेंटेंस को बनाया जा सकता है, इसके अलावा कोई तरीका नहीं दिखता। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो अल्टीमेटली बात तो Have की ही हो रही है, पास होने के लिए Have की बात हो रही है। तो बेहतर होगा कि इस सेंटेंस को इतना लंबा बनाने के बजाय कि how many of you are there who have money, क्यों ना वैसे ही बना लिया जाए, how many of you have money. वो बेहतर तरीका है, प्रैक्टिकल तरीका है। आपके पास क्या-क्या रखा हुआ है, अगर एक सेकंड के लिए मान लूँ कि रखा हुआ यहाँ पर नहीं है, आपके पास क्या-क्या है, क्या-क्या को हम क्या कहते हैं, what all, what all do you have. अब उसके बाद रखा हुआ के लिए मैंने आपको एक वीडियो में क्या बताया था, रखा हुआ, बैठा हुआ, पिटा हुआ, थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। रखने को कीप, कीप की third form kept. What all do you have kept. अब देयर के साथ इस सेंटेंस को मैं कैसे बना सकता हूं, what all, what all, क्या क्या, what all are there, इसका मतलब क्या है, क्या क्या चीजें हैं, what all are there kept, आपके पास, kept with you, kept with you, कुछ इस तरह से सेंटेंस को देयर के साथ बना सकते हैं। What all are there kept with you. ये आज की हमारी आखिरी स्लाइड है। इस कार में है क्या जो मुझे पसंद आए, क्या उसके तीन अंकल हैं क्या। मैं इन दोनों सेंटेंसेस को इसलिए लेके आया हूं क्योंकि क्या का यूज दोनों में, इस पार्ट में देखिए और इसमें देखिए, दोनों में एंड में हुआ है। तो कई स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि अगर क्या का यूज शुरुआत में हुआ तो, तो हम डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं लगाएंगे, अगर एंड में हुआ ये बीच में हुआ तो लगाएंगे। ऐसा कुछ नहीं है। आपको हमेशा ये ध्यान देना है कि क्या उस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं उसके तीन अंकल हैं क्या, तो आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो। तो यस और नो में आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। इसका ये मतलब है कि यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर what, what का यूज क्या के लिए नहीं होगा। ठीक है, भले इस क्या को उठा के शुरुआत में ले आए और मैं पूछ लूं क्या उसके तीन अंकल हैं, तो किसी भी क्वेश्चन में इससे कोई मतलब नहीं है कि क्या कहां पर आ रहा है, एंड में आ रहा है, बीच में आ रहा है, शुरुआत में आ रहा है। बस ये देख लीजिए यस या नो में अगर आंसर दे सकते हैं उस क्वेश्चन का तो वहां पर व्हाट का यूज नहीं होगा, अगर नहीं दे सकते तो व्हाट का यूज होगा।
अब जैसे यहाँ पर, इस कार में है क्या? अगर ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछूँ, इस कार में है क्या जो मुझे पसंद आए, तो आप कह सकते हैं इसमें अच्छा म्यूजिक सिस्टम है, आप कह सकते हैं इसमें अच्छी सीट्स हैं, इसका पिकअप अच्छा है, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं कि इसमें कुछ भी अच्छा नहीं है। लेकिन आपको एक्सप्लेन करना होगा, आपको बताना होगा। आप सिर्फ ये कह देंगे यस या नो, तो इससे काम नहीं चलेगा। इसलिए ऐसे में क्या के लिए व्हाट का यूज करना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, इसलिए मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया। अब इस सेंटेंस को देखिए कैसे बनाएँगे। इस कार में है क्या? यहां पर आ रहा है मे है, मे है, मे है मतलब अंदर है। इस कार में है क्या मतलब इस कार के अंदर है क्या। तो Category 2 है, व्हाट से शुरुआत होगी, व्हाट, उसके बाद देखिए इंटरोगेटिव सेंटेंस है, व्हाट डज दिस कार, क्योंकि यहां पर सब्जेक्ट क्या है, ये कार, इस कार में यानी किसमें, इसमें। What does this car have, जो मुझे पसंद आए। ये तो एक एडिशनल क्लॉज है, आपको नहीं भी बनाना आता है इस वक्त तो कोई बात नहीं, लेकिन इसे कैसे बनाया जाएगा, दैट जो मुझे पसंद आए, दैट आई लाइक. यहां पर दैट की जगह पर आप विच भी कह सकते हैं, ठीक है। और इसी को, इस वाले पार्ट को आप देयर के साथ कैसे बना सकते हैं सोचिए। व्हाट को तो आप एज इट इज लगाएँगे, what is there in this car, इस कार में क्या है, व्हाट इज देयर इस कार में, इन दिस कार. और उसके बाद जो पार्ट है जो मुझे पसंद आए वो तो दैट आई लाइक या विच आई लाइक, इन दोनों में से कोई भी आप कह सकते हैं। तो सेंटेंस को दो तरीके से बना सकते हैं और दोनों में ही क्वेश्चन मार्क है। What does this car have that I like या what is there in this car that I like. इस सेंटेंस को इंटेरोगेटिव है, interrogative W H family member what का यूज तो होना नहीं है, डज या डू से शुरुआत होगी। उसके तीन अंकल हैं क्या, कौन है वो जिसके तीन अंकल की बात हो रही है, कौन है वो, वो चाहे वो लड़का है लड़की है, लड़की है तो शी, लड़का है तो he. Does he, does he have three uncles. और इसी सेंटेंस को देयर के साथ कैसे बना सकते हैं, ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूं। Are there three uncles of his. अच्छा, यहां पर मैंने आर का यूज किया देयर के साथ क्योंकि तीन अंकल की बात हो रही है। अगर मान लीजिए मैं ऐसा कहता उसका एक अंकल है क्या या उसके एक अंकल हैं क्या, तब मैं कहता is there one uncle of his, और यहां पर फिर मैं क्या कहता does he have one uncle, इस तरह से सेंटेंस को बनाता। अब देखिए आपके सामने तीन सेंटेंसेस हैं। क्या नहीं है आप दोनों के पास, सचिन के मोबाइल में कितने गाने हैं, और हम सबके अंदर प्रतिभा है। प्रतिभा मतलब टैलेंट, हम सबके अंदर है यानी हम सब में है।
तो इन तीनों सेंटेंसेस को आपने बनाना है और इस वीडियो के कमेंट्स में लिखना है। जिस किसी को भी एक ही तरीके से बनाया जा सकता है, एक ही तरीके से बनाइए। जहां पर देयर का यूज भी किया जा सकता है, देयर का यूज करके बनाइए। ठीक है, ये काम आपको करके इस वीडियो के कमेंट्स में लिखना है। तो फिलहाल आज के लिए यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।